Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हमेशा की तरह एक नई VACANCY के साथ पुनः हाजिर हूँ। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए देखते हैं डिटेल्स। ये जो VACANCY है नॉन टीचिंग कैडर की है, जिसमें आपको assistant registrar, junior assistant, technician, staff nurse, doctor, assistant registrar इत्यादि की VACANCY मिलेगी। आइए देखते हैं इस पीडीएफ में। दोस्तों, इसको क्लिक करते हैं और यहाँ पे नॉन टीचिंग कैडर की जो VACANCY है उसका पीडीएफ ओपन होता है। और यहाँ पर जो VACANCY है आप देखें, registrar, librarian, assistant registrar, senior technical officer, technical officer, technical officer. ये TECHNICAL OFFICER अलग-अलग कैडर के हैं, अलग-अलग इनका स्ट्रीम है। Medical officer, male staff nurse, junior assistant और जूनियर टेक्नीशियन की पोस्ट। इस तरह जो टोटल VACANCY हो रही दोस्तों, ये हो रही है 34 और ये VACANCY पब्लिश हुई है आपके जबलपुर में Pandit Dwarikanath Dwarika Prasad Mishra Indian Institute of Information Technology Design and Manufacturing jabalpur में, जिसको हम बोलते हैं IIITDM। और ये है Dumna airport road, post office Khamaria, jabalpur में स्थित। ये दोस्तों जो विज्ञापन है 22/12/2023 को पब्लिश हुआ। आइए देखते हैं इसका educational and other qualification details. तो REGISTRAR के लिए अपर एज लिमिट चाहिए 55 ईयर्स, पीजी होना चाहिए 55% अंकों के साथ और कम से कम 15 साल का एक्सपीरियंस एज असिस्टेंट प्रोफेसर या 8 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एकेडमिक पे लेवल 12 में, अथवा 15 साल का एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस होना चाहिए। दूसरे नंबर पे दोस्तों LIBRARIAN की पोस्ट है। मास्टर डिग्री लाइब्रेरी साइंस में अथवा इंफॉर्मेशन साइंस में चाहिए, 55% अंकों के साथ, कम से कम 10 साल का अनुभव डिप्टी LIBRARIAN के रूप में हो। असिस्टेंट REGISTRAR की तरफ चलते हैं। तीसरे नंबर की जो पोस्ट है इसमें 45 साल अपर एज लिमिट है और पीजी डिग्री होनी चाहिए 55% अंकों के साथ। Professional and qualification in the area of management, finance, account ये डिजायरेबल में रखा गया है। एडिशनल डिजायरेबल में कंप्यूटर में proficiency, word, Excel, power point इसमें होना चाहिए। चौथे नंबर पे दोस्तों सीनियर TECHNICAL OFFICER की पोस्ट, 50 साल upper age limit, first class M E M tech computer science में होना चाहिए, 5 साल का अनुभव TECHNICAL OFFICER के रूप में अथवा first class B B tech M S C in computer science और 8 साल का अनुभव होना चाहिए।
आगे बढ़ते हैं TECHNICAL OFFICER डिज़ाइन में 45 ईयर अपर एज लिमिट रखी गई है। First class B B tech B B design होना चाहिए 8 साल के अनुभव के साथ, अथवा इसी में यदि मास्टर डिग्री हो तो 5 साल के अनुभव के साथ। TECHNICAL OFFICER E C E B E B tech electronic communication engineering में 8 साल के अनुभव के साथ, यदि इसी में मास्टर डिग्री है तो 5 साल के अनुभव के साथ, 45 साल upper age limit. Medical officer जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होगा 45 साल, एम बी बी एस डिग्री 3 साल के अनुभव के साथ। मेल स्टाफ नर्स ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होगा, 32 years upper age limit, B S C nursing के साथ 2 साल का अनुभव, यदि G N T S T है तो 5 साल का अनुभव होना चाहिए। फिर है दोस्तों JUNIOR ASSISTANT की पोस्ट, अपर एज लिमिट रखी गई है 27 ईयर, बैचलर डिग्री और कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। जूनियर टेक्नीशियन की पोस्ट तो diploma degree in computer science and engineering information technology, electronic and communication engineering में ये डिप्लोमा डिग्री हो, 27 साल अपर एज लिमिट रखी गई है, अथवा आईटीआई रिलेवेंट ट्रेड में हो और साथ में हो 2 साल का अनुभव। यदि ये भी ना हो तो BSc physics, applied physics instrumentation with 2 साल का हैंड ऑन एक्सपीरियंस अथवा बीसीए 2 साल हैंड ऑन एक्सपीरियंस के साथ। जनरल इंस्ट्रक्शन में देख लें दो, दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो आपको एप्लीकेशन सबमिट करना है पहले ऑनलाइन करना है, जो 29/12/2023 से 25/1/2024 तक ये लिंक ओपन रहेगी Samarth dot E D U dot in की। और ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद उसको आपको हार्ड कॉपी प्रिंट करना होगा और 25/1/2024 से लेकर ये आपको 5 फरवरी 2024 के बीच में इस पते पर आपको भेजना होगा। The deputy registrar establishment P D P M triple I T D M Jabalpur, Dumna airport road, post office Khamaria, Jabalpur 482005 पे। और इसको आपको भेजना होगा इंडिया पोस्ट से, कुरियर से नहीं, ये ध्यान रखें आप। आप, आप जो, आ, जो आपका एनवलप होगा उसके ऊपर आप मेंशन करेंगे application for the post of, जिस पोस्ट के लिए आप भेज रहे हैं। और यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि यहाँ पे जो फीस लगनी है, फीस लगनी है कहाँ गया, इसकी लाइन मैंने देखी थी यहाँ पर, ये रहा 26 नंबर पे नॉन रिफंडेबल रहेगा। आपको ऑनलाइन मोड पे पे करना होगा पाँच सौ रुपये। S C S T, P W B D candidates और वुमन, साथ में जो P D P M triple I T D M के जो एम्प्लाई हैं उनको फीस नहीं लगेगी। 27 नंबर पे आप देख लें कि जो VACANCY निकली थी 2019 में, अगर ऐसे कैंडिडेट्स जिनको अभी फिर से फॉर्म अप्लाई करना है तो वो फिर से फ्रेश एप्लीकेशन सबमिट करेंगे इसी जैसे ऊपर हमने बताया है उसी के अनुसार। तो दोस्तों ये पूरी वैकेंसी है और ये IIITDM jabalpur की वैकेंसी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो एप्लीकेशन लिंक है, ये IIITDM की site IIITDM J dot A C dot in non teaching recruitment शुरू में मिल जाएगा आपको। और ये लिंक दोस्तों ओपन होगी, यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रॉम 29/12/2023। ये अप्लाई ऑनलाइन यहाँ पे जब एक्टिव हो जाएगा 29/12/2023 से फॉर्म सबमिट कर पाएंगे। दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।